जननी है कर्ण्या, इसी से तो चलता है संसा, बंद करो इन पर अध्याचार, उप्मरानों का है कानून तयार, देर आए दुरुस्ता है चर्चा करेंगे और इस चर्चा की शुरुबात करें, उससे पहला आपि रिपोर्ट देखिए त्यायन का डंक अब नहीं चलने वाला, क्योंकि इस शब्द का इस्तेमाल करने वाले और इस शब्द के जरिये कहर बरपाने वालों पर कानून का टंडा चलेगा राजिस्तान विधासभा में अंदविश्वास की नाम पर तांडो पहलाने वालों के खिलाब विधेयक पास कर दिया गया है कतोर सजा का प्रावधान है महिला को डायन कहा तो एक साल से पाँच साल तक की जेल होगी और पचास हाजार का जुर्माना अलग से देना होगा महिला के मुँपर कालिख पोती तो तीन साल से साथ साल तक की सजा होगी लेकिन सवाल है कि क्या कानून से ये कुप्र था सच में दूर हो जाएगी कानून तो कई बने हैं सम्विधान भी सबसे अच्छा है लेकिन सवाल नियत का है और क्या कानून बनने के बार लोगों का नजरिया बदल जाएगा क्या खाकी कानून की पालना करवा पाएगी ये बड़ा सवाल है बिरु रिपोर्ट के साथ बिरजेश संग्, समाचार प्लास तो लंबे वक्त से इस कानून की मांग की जा रही थी सरकार ने कानून बना भी दिया है, लेकिन कई सवाल बिपक्ट के और से खड़े के जा रहे हैं और समाज से भी संगठन के और से बे कोई सवाल खड़े किये जा रहे हैं कि आखरकार वाकई क्या कानून से सब कुछ दुरस्त हो जाएगा इसी पर आज हम चर्चा करेंगे सुमन शर्मा पार्टी जनता पार्टी के नेता, जोती खंडिलवाल, कॉंग्रेस पार्टी के नेता और मांचंद खंडिला साहब राजनेतक विश्लेशक हैं इस चर्चा मेरे साथ जोड़ने हैं, आप तिनों का स्वागत है और मेरे साथ हमारे मैनेजिंग अरिटर अमिताब अगनी होतरी जिए इस चर्चा में जोड़े हुए हैं मेरा पहला सवाल आज जोती जी आपसे ही है सक्त कानून की दरकार थी, उस पर पहल हो गई है, कानून बन गया है और हमेसा संशोधन की गुंजाइश तो होती है, तो इसमें भी कुछ संशोधन हो सकते हैं कुछ बदलाओ की मांग आपकी बेर करती है लिए आप लोग खुश हैं कि सरकार ने कानून लेकर आई है धर्मराज जी मैं ये कहना चाहूंगी तो एक कानून जरूर बनना चाहिए लेकिन धर्मराज जी कानून को सिर्फ हम एक तरह से कहाएं कि केवल वाई वाई बटोरने के लिए न बनाएं ये बहुत जरूरी होता है जब आप कानून बना रहे हैं एक नया कानून लेकर की आ रहे हैं तो उसको बजाए जल्दवाजी के लाने के अगर उस कानून पे पहले से जन्पतिनिधियों की राए एंजियोस की राए जो समाज में इस प्रथा के खिलाफ लड़ रहे हैं उनके साथ राए जो खाप पंचायते हैं जो कही न कहीं सब चीजों के लिए जिम्मेदार होती हैं उनकी राए और इस सब के शामिल करके कुछ एक ऐसा कानून लाया जाए जो की बहुत साथ ही साथ उसको इंप्लिमेंट करने की पूरी नियत और उसको इंप्लिमेंट करने की तरीके के साथ अगर कोई कानून लाया जाए तो निश्यत रूप से उस कानून की इंप्लिमेंटेशन से उस कानून का जो लाब है वो उस व्यक्ति तक उस पीडित व्यक्ति तक जरूर पहुंचेके जहांपर एक तरफ भानमंती नरेंदर मोधी जी यह नहीं मोधी जी पर हम ने जाएंगे नहीं कानूल पर और आजिजिए विना इंप्लियम्म देखे धरमराज जी और अमिताब जी मुझे याद है कि हम लोग 15 दिन इस से जादा दिन नहीं हुए होंगे जब भीलवारा में एक डायन महिला को प्रतारित किया गया था और आपके चैनल पे हम तीन अलग-अलग विचारदारा की महिला नेतरी लोग बैठे थे और उस दिन अमिताब जी इस प्रता से बहुत व्यथित भी थे और मैं आपको अमिताब जी ये यकीन दिला के गई थी कि विदान सभा के इसी सत्र में ये बिलपारित होगा ये नियम बनेगा ये धरमराज ने थोड़ा गरबर कर दिया मैं चाहता था सबसे पहले मही बात की शुरबात जी मुझे यही लगा था कि थोड़ा सा लेकिन धिस्ट्र में अपकी बात कहूंगा आप रुशिंत रहे हैं चले बहां बोले हैं मैं आप जोती जी कह रही है कि थोड़ी जल्दी हो गई दर्मदाज जी ने भी यही कहा लेकिन मैं यह कहना चाहूंगी कि महिलाओं के विश इसमें देरी के आवस्ता नहीं अब कहेंगे जैसे सकुंतला रावत को मैं सुन रही थी जो विधायक हैं कॉंग्रेस की और महिला कॉंग्रेस की अध्यच भी है अब उन्होंने देखे क्या कई बार होता है ना अपने गाउं में एक आवच चलता है कि चावल बना तो पीला प्लचן जाता है कि ऐा इने बात महीा से इसको एसे कीजेए वैसे कीजे उसको दं से बेएक है सन्पत्र से तो सामूह कोना तो हतिया निवार deux एक पिस पर रहा थेुए उस जिस तरह की बाते की जा रही है न वो पूरी तरह से वांचनिय बिलकूल नहीं हैं. अगर आप स्मस्वुथर की बात करें मेरीका ना कानून बन गया. और सुमझने के बिलकूल सही बात गई. नगी सारे गाहयों पता होता है जाल में क्यों चिया। जहांता है हूं, सबसें मेतरपूंग जो बात रह गई है डाकी को सजा क्यों नहीं डाकी बनाने वाले को सजा क्यों नहीं कि यारे वासम अब कम से कम जो है डायन रोगा की डाकी जो है वह अपने आपमें आद्मी है अब मैईला उसको भड़ा पूरी तरह से उसके भी लिये कोई ना कोई व्यवस्ता होनी चाहिए दूपरी बात में यह कहना चाहिए जिस तरह के सजागे प्राज़ान किये गए करम से इस कानून के लिए तो सरकार को दहेग्ष प्रथा के तरह बाल विवाय की तरह बाल मजदूरी की तरह यह लठार जी व्यवस्ता नहीं अपनानी चाहिए अगर इसको आप पूरी तरह से लागू करेंगे तो मैं समयता हूं कि सामाजी जो बद्लाव हैं या जो कुरूतियां उनको दूर करने में हमको बहुत सुविधार है यह तिफ्री बात में कहना चाहरा हूं सबस्क्राइब बद्लाव करेंगे तो जब हमने इस पर चर्शा की थी उस दिन एक परसंग आया था बड़ा दुखत तो सुमय शर्मा जी हमारे साथ थी तो मैंने उनसे कहा था कि कम से कम कानून तो लाइए बाद की बात बाद में देखी जाएगी कि यह वादा करके गई ती इन्होंने ये भी कहा था कि में मंत्री से बात करके अई हूँ जो संभध्य विबाग की मैंत मंत्री हैं उनने कहा है के सज्ध में इसको पारित कराएं गये सच बताओ उस दिन मुझे बहुत भरोसा नहीं था मैंने का तर नेता लोग हैं कोई नेता यह कहता कि नहीं लाएंगे वो कहते लाएंगे अट-sat साल से गरीबी हटी रही है आज तक कि प्रदान मंतरीन बोला कि गरीबी ने अटाएंगे सब्सक्राइब लेकिन हटी ने वो अलग बात है लेकिन मुझे प्रसनाता हुए आज जब मैं विशेत कर रहा था तो मिरे सामने एक और विशेत था मैंने कर इस पर बोलोगा यह किसी के खिलाप और पक्ष में नहीं यह अवाम का मंच है आप अवाम के सामने कोई बादा करें तो वो फिर पूरा होना चाहिए जनता को जनार्दन कहा गया अब इस कानून पर जोती जी ने कुछ अप्रिहेंशन्स बताए और शकुंतला राबत शकुंतला राबत ने कुछ अप्रिहेंशन्स जताए मैं उनकी बिवेचना में नहीं जाना चाहता लेकिन जोती जी मैं आप से एक दरुखास्त करूंगा जब बीमारी क्रोनिक हो जाए न तो होमियोपैथी से काम नहीं चलेगा तब तो पांसो एमजी की गोली देनी पड़ेगी मरीज ठीक होने लगे हाला सुधरने लगे तो डोज कम कर देंगे यह इससे शर्मनाथ कोई बात हो सकती है कि 2015 के राजिस्थान में डाइन बता के आउरत को मार दे हमारा आपका सब कसर जोगता है उसमें कांग्रेस भाजपा का मतलब नहीं मा और बहन और बेटी कहीं कांग्रेस भाजपा में बढ़ेगी क्या नहीं ना और मैं जो मांचन भाई ने जो बात कहीं ना मैं पहले बोलता तो मैं भी यहीं कहता एक आपके राजिस्थान में दर्श्य हुआ था एक महिला को निर्वस्त्र करके पूरी पंचायत के सामने गाउं का चक्कर लगवाया गया था जिसकी गूज साथ समंदर पार तक गई थी तब मैंने कहा था पूरे गाउं को जेल जाना चाहिए पूरे गाउं को जेल जाना चाहिए वो आखें भी उस अपराद में शामिल है जिनोंने देखा खड़े होकर बाँ तमाशा बना दिया उरत को समोई जेल होनी चाहिए ये गूंगो बहरों का समाज है क्या किसे ने पुलिस को इत्तला नहीं की पुलिस को लानत मलानत मैंने की दी लेकिन मैंने गाउं को भी लानत मलानत की दी वहाँ एक आदमी नहीं मिला हमको जो पुलिस को सुचना देता जुद्धी जी एक उधारवर किचन से दूंगा रसोई से आप और सुमंजी उससे सहमत होंगी टमाटर काटना हो या मखन ब्रेड पर लगाना हो तो मुथरा चाकू भी काम आता है मुथरा लिया जाता केक काटने के लिए जो जनम दिर पर ने बच्चे केक काटते से तो इसां के खिलाब कानून बना था तब भी यह रार हुई थी मुझे याद है बारुसिन के खिलाब लोग करे हो गएते बोले यह ठाकूर नहीं है तब नहीं बवाल मचा था देज का कानून आया तब भी हिदुस्तान में बवाल मचा ठीक है बाद में उसमें बिसंगतियां आए सुप्रीम कोट ने उसमें कहा कि सुधार करिए और सुधार हुए कोई अंतिव सील तो बंद नहीं हो गई ना अधालते है विधान सबाद खुद में है सेल्शोधर कभी भी हो सकता है लेकिन एक बड़ी शुर्वात होनी चाहिए महिलाओं के पक्ष में मैं इस प्रस्ताओं इस कानून से प्रसंद नहीं हुए इसलिए मैंने इसको नाम दिया देर से आए दूर्स तो आए लेकिन मैं और आपने कहा कि सब इस्टेक होल्डर से बात करनी चाहिए ये बात से धांत रूप में ठीक है लेकिन जोती जी आप मेरी मित्रह में एक बात बताओं गहलोज साथ की सरकार में इस पर राट उपन च बात करके तुछ तब भी तो कानून आजसा अओं आहाँ पास नहीं हो पाये अलग बात है नहीं ला पाए विधान सभा में अब लेकिन कानून का द्राप्त तो त्यार किया था न और ये परथा आज की ही क्या सेक्रों साल का पाप है सेक्रों साल का पाप इसमotta क्या समजना कोई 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 एंगिल ऐसा है क्या जो ये कह दें ने थोड़ा सौप्ट हो जाए डाइन प्रथा पर नहीं न मैं फिर कहता हूँ आरा मशीन चाहिए ऐसे काम करने वालों से निपटने के लिए मक्षन वाले चाकू से कानून काम नहीं चलेगा नहीं चलेगा महिलाओं के प्रदी अपराध को लेके जो आदमी डर रहा है आज के समय में पूश उसमें कानूनों की बड़ी भूमिका है कानून होगा तब ने सजा मिलेगी कानून ही नहीं होगा तो सजा कैसे मिलेगी आदमी को फिर उसके बाद ये सवाल हर कानून पर लागू है इस पर भी लागू है इससे मैं सेमत हूँ कि जो मशीनरी है पुलिस है और जो तंत्र है वो अच्छे से लागू कराए ये हर कानून के लिए दुनिया भर में एक किसे धांत है तो आज पहले दिन मुझे लगता है हमको यह उम्मीद करनी चाहिए कि पूरा राजस्थान इसमें एक मत होके इस कानून की मजबूती के लिए खड़ा हो चहें भाजपा हो चहें कांग्रेस हो चहें गेर दलीये लोग हो समास से भी संगठन हो महिला अधिकारों के लिए लड अनुपालन हो रहा कि नहीं हो रहा जोति खंडेलवाल जैसे लोग सुमशर्मा जैसे लोग इसके अनुपालन का निगरानी करें और राजस्थान की हर महिला और महिला के प्रति सम्मान रखने वाले हर पुरुष को इसकी निगरानी करने चाहिए कि ये कानून अक्षर्षा जमीन पर लागू हो कि कोई डायन ये डाकी कह करके अगर किसी महीला के मान सम्मान को अगर ठेज पहुँचाने के कारवाई की जाती तो उसके खिलाव निश्चित रूप से कानून बन के तयार होना चाहिए मैं अमिताब जी की बात से कतई ऐसा हमत नहीं रजस्थान के हम यूँ कहें कि माथे पर ये एक बहुत कलंग की तरह है कि आज के जमाने में भी बाल विवा जैसी चीजें हो और हमें पता है कि आखातीज जैसे त्योहार पर ये चीजें होती हैं और उसका कानून है और फिर हम उसको नहीं रोक पाते तो उसके implementation को लेकर के जब question marks खड़े होते हैं तो जब हम एक कानून बनता है तो निश्चित रूप से इन चीजों को लेकर के भी मैं यूँ कहूंगी कि पूरी एक जो home work या होना चाहिए वो भी इसमें हो कि किस तरीके से क्योंकि हमिताब जी आप नहीं समय समय पर ये बाते भी आप ही के इस मन्ज के मादियम से भी उठाई है कि एक महीला जाकर के पुलिस थाने में जाकर के महीला पुलिस वहाँ पर उसको नहीं मिलती और अपनी बात को कि उसमें दवा देनी पड़ेगी एलोपैथी लाज देना पड़ेगा लेकिन जड से मिटाने के लिए हम बता रहे हम बता रहे हम बता रहे हमारा भी उत्देश्य अस्पताल में दवा नहीं उपलब्द है ठीक तब आप प्रभावशाली हो गरीब हो मरना ही नहीं यहती है तो आप दो-चार को पटक के मारो भी वहाँ एमेस को घेर भी लो तो क्या मिलेगा जब दवा ही नहीं यहनि दवा मेंडेटरी है तब आगे कोई बात बहेगी वैसे मैं कहता हूँ कानून पहली सीडी है उसके बिना सारी बात भी माने एक यह अप्रिहेंशन इंडियन पेनल कोड की हर धारा के साथ लगा है कि इंप्लिमेंटिश है मशीनरी कोई धरा ऐसी नहीं फिर वो बात शंते शंते अगर जीरोईन करें तो व्यत्तिकी नेतिक्ता पर आके खरी हो जाएगी ठीक है ना तीसरी बात इस तरह के मामलों में जब हम जैसे किसी की शादी में गए जोती जी मांचन जी सुनी देखिए का ठीक बात करा के गलत किसी की शादी में गए तो लड़का लड़की के मंच पे गए फूल गुलसता दिया रुपया जो निवता देना दिया और भाई शुबकामना दी फलो भूलो फूप खाटान होगी कि नए होगी इसकी प्रामानिकता कि पृस्टी के से होगी ये तो नहीं मैं जो इस दिन इतना ही बोलते है इश्व कb Guatemala ऊस्टोन खूब तरक्की करो दोनों को नाम हो इतना ही न strive भारत में तो अमेरिका में गयले इसलिए WWE का जानता नहीं में हूब को सूब इत्वरेग बोलते हम सब लोग मांतिजि यसे बोलते हैं नहीं जीनил , इसका प्रमादा व rough प्लीक करें रहे वो शर्मिंदगी तो माते से हताई कम से कम फिर बाकी लड़ाई हम और आप कहीं चा रहे हैं किया जोती जी हम सुन शर्मा जी को फिर करकर हम अखड़ा करेंगे अगर कानुन है तो हमारे कैसे है आदमी आगे यहां पर इनाचार हो रहा है 이ह उत्पड़न हो रहा है जी नहीं क्या आप जाना चाए हुर आप जोती जी ने जो ब्राथ कहीं करने वाले उनको हम चिन किसे थे हं तब जॉक्त 20 में तो बहुत सारी संभावनाराय सरात हो जाती है जोती जी को समझाने के लिए आज, उनका मन भी शांत होना चाहिए, उनके तर्फ उनको चीजे समझानी चाहिए, चुकि हमारे लिए सुमन जी जोती जी का मतलब राजस्थान की मातरशन थी, इस वक्त आज की विशेपर, पार्टी मेरे लिए सामने फ्रेम में नहीं, मैं कहत कानून तो है ने मैं किस में बंद कर दूँ, कानून बंद गया तो ग्रफ्तारियां होने लगी, उससे पहले मेरे कहने पर भी ग्रफ्तारी नहीं होती थी, वो किस सदारा में बुख करूँ, इसने मैसेज बेजा है, कैसे बंद कर दूँ, ठीक है न, इसलिए कानून बहुत जब जरूरी है और निशंत रहिए जनमत प्रचंड होना चाहिए जनता जाकरत रहनी चाहिए कानून का इंप्रिमेंट हो जाएगा और तीसरी बात आपने कही है आखा तीज की सत्ती पृथथा की दहेज हत्या की सारे एक साथ रख लिजिए जब सख्त कानून नहीं थे और आज कितनी है ये देखेंगे तो हमको इन कानूनों का महत्तो पता लग जाएगा और बिल्कुल अपराध मुक्त राज्य ना तो चानक की ने बताया हमको चंद्रगुप्त का ना अकवर के समय था ना अशोका के समय था और तुलसी भाबा को भी मैंने पढ़ा वालमी की ज स्रश्टी पे है लेकिन जब तुलसी ने कहा कि तेहिक देविक भोतिक तापा राम राज नहीं का हूँ व्यापा उसी राम राज में वुल्यगे रावण सीता को लेकिन राज डंड होना चाहिए उसकी व्यवस्ता हुई इसलिए प्रसनता है समझे कुछ कह रही थी जी मैं अविदाब जी ये कहना चाह रही थी कि आपने अभी जोती जी के सारे सवालों का जबाब देते हुए ये कहा था कि विपक्ष जाने विपक्ष कितना जबाब द बाता है या ने देता है तो आपने मेरे प्रसंचिन लगाया नगरा लडाई के मूड मेंने मुद्ध में में आज में दे सकती हूं लेकिन धन्यवाद आपको कि आपने जबाब दिया और एक मानों का जो सवभा हुआ वह सामने दिख थे आए पार्टियों से उपर उटके आज में कोई कहता है कि बात पर जो बहुत करने नहीं हूँ, तो आपने देखा आप कई लोग पर आरोप लगाते हैं कि ये धार्मी कास्ता पर प्रहाद नहीं करते हैं, धार्मी चीजों को समर्थन देते हैं, मांचन जी बैटे हुए, ये भी कहेंगे, लेकिन आपने देखा तांतरिक इस सरह के जो मंदिरों में बैटके नाटक रचाते हैं ना? मपञीदों में और कहां कहां बैटके तांतरिक बनते हैं, और क्यम दायन, कि टिक करेंगे डायन के डॉक्त्रेश को बनते हैं! उनके खिलाब क कानून मनाया, तो हम ने बख्सा नहीं किसिको, कोशिस म कि वो सारे लोग इस घेरे में आ जाएं और सुधार तो प्रकृति का नियुन है परफेक्ट कोई हो नहीं सकता आप खुद ही कह रहे थे उस बहस को मैं याद करना चाहूंगी जिस बहस में लोग तीन होते हैं आपने इसमें बहुत जोरदार बात कही थी हम लोगों को भी उस पर जिक्र किया राजस्तान में मैंने पढ़ा है सुना भी है कि कई ऐसे मंदिर हैं जहां पर तांत्रिक जमाओते हैं क्या कल के बाद या आज से वहाँ पर संक्चा घड़ जाएगी देखिए मुझे लगता है कि भैवी नो इन अपरीथ जर से बहुत कुछ होता है संक्या कम होगी नहीं होगी तो कम कर दी जाएगी खंडिला साब यकीन है जो बात सुमंजी कह रही है कर देखिए मैं कि यकीन होना ही पड़ेगा क्योंकि जन्ता बहुत जाहुरूग हो गई है सूचना पूर्ण हो गई है बेबाग हो गई है दरंग हो गई है और अभी जो सुमंजी कह रही थे न हम इसके इंप्लिम्मेंट करेंगे मैं उनके लिए वासन में लेकर भी आया हूँ एक व्यक्ति कह रहा है कि दुनिया के 59 जो रोग हैं ऐसे एट सेले के जुखाम तक वो में के पांच मिनट पर ठी कर दूँगा और मैं यह इसलिए करना चारा हूँ कि मैं जैनी हो और वो भी जैनी है और ऐसे पाखंदियों को पकरने का कोई व्योस्ता इस कानून में है अगर होगी तो मैं समझता हूँ कि मैं आगे इसके लिए अप्रोच करूँगा आपकरें आप करवाएं और नहीं दें अर जो हो रहा हूं हुआ उटर इसकानून मे उस पर भारत निए कानून है कि और उसमें कानून में ये तक लिए एक सिकिन मांज़ेंगी उसमें यहां तक है कि इलाज पर कोई दावा नहीं कर सकता शर्तिया इलाज जैसा विग्यापन कोई नहीं दे सकता चाहें डिग्री धारी हो चाहें बिना डिग्री धारी हो मेरे पास मेरे पास मैं भी गया पर मैंने सुमंजी को दिखा है। पहुंचाते हैं उसको खतम करना रोकना उनकी संख्या में कमी आना उस भावना के अनुरूप निश्यत रूप से काम होना चाहिए। में हैं और कई लाख जेल काच चुके पंडी जी के समझे लेके आज तक मोदी जी की सरकार तक लाखो लाख करोनों लोग जेल काच चुके गुजर गए। प्रानांत हो गया बहुतों गुफासी भी हो गई। अगर ये कानून भी नहीं होता तो फिर तो हत्या करना उत्रा ही सहज होता जितना बजार से आलू लाना ब्रेड लाना बगल की दुकान से। पुलियाद मन कर रहा है, एक मर्डर कर दूँ, फिर तो फन हो जाता है लोजाती है जैसे मोबाईल मेसिज भेजना पुलियाद मन कर रहा है वह पड़ोस वाला है न उसकी शकला अच्छी निलगती व्लियाद निप्ताई देते हैं। हो रहे हैं अपराध लेकिन दंड की व्यवस्था है न मुझे बताईए और दहेज हत्यात जैसे कानून ने भारत के समाज को जितना बदला है उतना बहुत कम कानूनों ने बदला है उसके दुरुपियों के किस से बाद में आए अतिस अरवत्ते वर्जते ये तो हमारे आशा परिवारों को खौफ खाते देखा जोती जी मने ऐसे इसे परिवारों को देखा जिनके यहां महिला को लाठी डंडे से पीटने की शास्षत परंपरा थी अखंड परंपरा उनके हाथ पाउख आपते देखे मैंने बुले भाईया बचाओ सिफोन कर दिया वो उसने थाने में सो नंबर पे जमानत नहीं हुई कानून इतना सकते है जमानत नहीं होती बाप भी जेल में मा भी जेल में नंद भी जेल में पती भी जेल में चलो करो ड्रामा इसलिए कानून जरूरी है जब समाज अपनी जिम्मिदारी समझने से चूकने लगे तो डंडा चाहिए यह मैंने कह रहा यह चानक के कह गए और जिस दिन समाज इतना सब्भे हो जाए कि नारी पर कोई अत्याचार नहीं करे तो नारी से समझने सारे कानून डिजॉल्व कर दे उस समय की संसत क्या दिक्कत है लेकिन हम पुरुषों को शरम तो आनी चाहिए मुझे तो दोरी शर्म आती है एक तो दुख होता है शरम आती है कि मेरी मा है नारी उसके उपर एस साथ अगर और दूसरा जो करने वाला है अगर वो पुरुष है तो यह शरम डबल हो जाती है कि मेरी ही प्रजाती का आदमी है यह भाव रखिये अच्छे की अपेक्षा रखिये मंगला चरण में अच्छी ही बात हो जब सोहर गाने का समय होता है तब शोक भीद नहीं और कानून नहीं नचल नहीं लागू हो रहा होगा को पुलिस कप्तान एस्टो दरोगा सिपाई लागू नहीं करेंगे तो उनको गिरेवा पकरेंगे नहीं हम कौन रोख लेगा हमको क्या कोई सरकार रोख सकती है हमको मांचन जी को जोति घंडिलवाल को नहीं सुमन शर्मा को नहीं सरकारी अपना काम करेंगी हम लोग अपना काम करेंगे समाज में लेकिन हमारे हाथ में एक आश्त्र तो हो हम जाके पुलिस के अधिकारी की गर्दन पकलें कि भाई इसको क्यों नहीं बुक किया तो वो यह नहीं कह about कर दूँ, मैं तो कानून से बंदा हूँ इसलिए इस कानून का स्वागत होना चाहिए पूरी महिला की सम्मान की पूरी यह एक शंखला है कानूनों की उसी में यह यह की जरूरी कानून था और ये बहु प्रतिक्षित कानून था बहुत पहले आ जाना चाहिए था जहाँ जहाँ ऐसी समस्याएं हैं और ये समस्या तो सब को पता थी ये कोई सीक्रिट तो थी नहीं और राजनेताओं को तो हमसे भी जाता पता थी चुना आपके समय तो गाउं जाते हैं वैसे नाभी जाएं तो देखते ही हैं कैसा क्या किस्सा चल रहा है हाँ दूसरी बात आई ये तांत्रिक ओजा फकीर मोलवी मोलाना पड़े ये जो लोग बवाल कर रहे हैं इनके लिए कानून है इनका भी अनुपालन होना चाहिए लेकिन कानून को सशक्त बनाने के लिए हमको अपनी भूमिका भी निभानी चाहिए थोड़ा हम भी चलें दो कदम आगे हम मजबूर तो करे पुलिस को और फिर पुलिस नहीं माने कानून को उसका अनुपालन नहीं करे तो मीडिया है, धर्ना है, सत्यागर्ण है, अंशन है, हम बैठेंगे, विधान सभा की बाहर बैठेंगे, हम अवानचन जी जाके, क्या दिक्कत है, जन्ता के लिए, लेकिन इतना तो करें हम, आप सरकार को चक्रिवियू में तो भासाओ, जोती जी, एक ऐसा केस आइडेंटि दीजिए, सरकार का इकवाल कसोटी पर खड़ा हो जाएगा तुरंट, पता लग जाएगा कानून के पक्ष में है या नहीं है, तो कम तकम जन्ता तो जानेगी चेहरा, इसलिए मैं कहता हूँ, हम लोग जागरत रहेंगे, तो फिर हमारी मा बहन बेटी को कोई डाइन नहीं कह पाएगा, आज कानून बना है, कल उस पर राजयपाल की मोहर लगेगी, परसों वो परदेश में लागू हो जाएगा, उसके बाद अमिता बच्चन साब कहते हैं अपने शो में आपका समय शुरू होता है अब, तो विधान सभा का और गवर्नर हाउस का समय हो गया पूर मुख्यमंत्री की जिम्मेदारी तब लगाएंगे जब प्रशाशन काम नहीं करेगा, अने था सरकार ने जो विधाई काम करना था वो कर दिया, अब हम लोग देखेंगे कि महिलाओं का सम्मान शुरुक्षित रहे, बहुत बहुत धन्वार, तो चलि आज के शर्चाम अभ बहुत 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 शुक्राइब सर्चाम जुड़ने के लिए तो फिलाल बिग वोलिटर में अभी बस सतना है